देखिए भक्तों, द्वापर में तीन वर्ष का जो बताया गया है वह कलयुग में तीन माह का है। मतलब आप अगर किसी भी देवी देवता की तीन माह तक लगातार पूजा करते हैं तो वो आप पर प्रसन्न हो जाएंगे। तब नौ दुर्गाओं ने उन्हें, बर्बरीक जी को ऐसी शक्ति प्रदान की, ऐसी शक्ति प्रदान की जिससे वह अजय हो गए। मतलब उन्हें कोई हरा ही नहीं सकता था। ऐसी शक्तियां नौ दुर्गा ने दी। दोस्तों, बर्बरीक जी ने सिद्धाम्बिका जी की पूजा की थी, जो नौ दुर्गाओं का संयुक्त स्वरूप हैं, उनकी पूजा की थी, जिससे प्रसन्न होकर देवी ने उन्हें अपर अपराजित अस्त्र प्रदान किया था। मतलब फिर वो पराजित हो ही नहीं सकते थे। तो देखिए दोस्तों, देवी ने उनसे यह भी कहा कि तुम इस इसी स्थान पर रहकर हमारी पूजा करो और कुछ दिनों के बाद एक ब्राह्मण आएगा जिसका नाम विजय होगा, तुम उसकी पूजा में सहायता करना। फिर कुछ दिन के बाद एक ब्राह्मण आया जिसका नाम विजय था। उसने सिद्धाम्बिका को प्रसन्न करने के लिए अपराजिता स्तोत्र का अनुष्ठान किया। तो दोस्तों, यहाँ से तो अपराजिता स्तोत्र के बारे में है कुछ। तो जब वो व्यक्ति अपराजिता स्तोत्र का अनुष्ठान कर रहा था, तो जैसा कि आप जानते हैं कि जब हम लोग पूजा करते हैं तो उसमें विनियोग होता है, फिर उसके बाद न्यास होते हैं। वो इसीलिए होते हैं कि ताकि विनियोग तो संकल्प है और न्यास जो होते हैं वो हम लोग इसलिए करते हैं ताकि हमारी जो नेगेटिव एनर्जी है उनसे सुरक्षा मिल सके और हमारा अनुष्ठान सफल हो जाए। तो इसीलिए वो तो इसीलिए जब वो अपराजिता स्तोत्र का अनुष्ठान कर रहे थे तो रात्रि में बहुत सारे राक्षस तरह तरह के उनकी पूजा को भंग करने के लिए आए। तब घटोत्कच के पुत्र बर्बरीक ने अपनी शक्तियों से उनकी रक्षा की और उन राक्षसों को भगा दिया, जिससे एक राक्षस जो अंतिम पहर में आया था रात्रि के, जब उसे बर्बरीक उनका पीछा कर रहे थे तो वह पीछा करते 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 करते, पूरी कथा यहाँ पे दी हुई है, करते हुए नागलोक में चला गया था। फिर जाके बर्बरीक ने उसका अंत किया, जिससे समस्त नाग उन पर प्रसन्न हो गए। फिर नागों ने नागलोक में जो शिवलिंग है उसे सिद्ध शिवलिंग कहते हैं, उसकी विशेषता बताई। फिर बर्बरीक ने उनका भी आशीर्वाद लिया। उनका आशीर्वाद लेने के बाद उस राक्षस के वध से नाग इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने बर्बरीक को एक लाल रंग की भस्म दी। उन्होंने कहा कि युद्ध प्रारंभ होने से पहले अगर आप ये लाल भस्म अपने शत्रुओं पर किसी भी प्रकार छिड़क देंगे तो फिर उनका अंत निश्चित है।
तो देखिए दोस्तों, उसके बाद क्या हुआ, ये कथा तो बर्बरीक जी की है। उसके बाद क्या हुआ कि वही महाभारत काल भी समकक्ष चल रहा था, तो उसमें पांडवों का आपका क्या बोलते हैं, वनगमन हुआ, ठीक है, उनको वनवास मिला। फिर उसमें वन वनवास मिला तो वो लोग वनवास में तीर्थों का भ्रमण करने लगे, पांचों पांडव और द्रौपदी सहित। तो फिर क्या हुआ कि उसके बाद क्या हुआ, वो लोग घूमते घूमते चंडिका तीर्थ में पहुंच गए, जहाँ देवी चंडिका, जहाँ बर्बरीक रहते थे। तो वहाँ जाके वो लोग भगवती के दर्शन करने के लिए, वहाँ एक कुंड था, उस कुंड में गए। तो युधिष्ठिर ने एक पात्र से कुंड कुंड का जल निकाला और बाहर अपने हाथ पैर धोए, फिर उन्होंने बाकी का कर्म किया। लेकिन भीम इतने उतावले हो गए कि उन्होंने बिना हाथ पैर धोए ही जल में प्रवेश कर गए। तो दोस्तों, जल में वो प्रवेश करके, देखिए यहाँ पे ये भी लिखा है कि जो जल में मल मूत्र विष्ठा कफ थूक और कुल्ला छोड़ता है वह ब्रह्म हत्यारों के समान है, उसको ब्रह्म हत्या लगती है दोस्तों। तो ऐसी गलती आप लोग मत कीजिएगा। तो जब उन्होंने ऐसा किया तब बर्बरीक को क्रोध आ गया। अब बर्बरीक बड़े हो गए थे, इसीलिए वो अपने ना पांडव उन्हें पहचानते थे और ना वो पांडवों को पहचानते थे। तो उन्होंने भीम को ललकारा। तो भीम को अपने बल का अत्यंत घमंड था, परंतु फिर भी बर्बरीक जी ने उन्हें उठा लिया और उठाकर जल में फेंकने के लिए अवगत हुए। तो लोग कहते हैं कि परम बलशाली भीम है, लेकिन देखिए बर्बरीक अत्यंत बलशाली थे। ये है खाटू श्याम जी की महिमा। देखिए फिर उसके बाद क्या हुआ कि जब वो फेंकने को अवगत हुए तो भगवान भोलेनाथ प्रकट हुए और उन्होंने बर्बरीक को भीम का परिचय दिया। फिर उसके बाद भीम, फिर बर्बरीक को बहुत आत्मग्लानि हुई कि मैंने अपने पितामह को फेंकने की, उनको हत्या करने के लिए ऐसा ऐसा कर्म किया, जिससे वो बहुत दुखी हो गए और उन्होंने सोचा कि मैं प्राण त्याग दूंगा। तो वो उस जल में कूद गए। लेकिन वरुण भी इतने डरे हुए थे कि वो कैसे इनकी इनकी मृत्यु करते, इसीलिए तो वरुण ने उनको नहीं मारा और वो जल में भी जीवित रहे। तब भोलेनाथ के समझाने पर कि गलती से तुमसे अपराध हुआ है, तो इसके समझाने पर फिर बर्बरीक मान गए। फिर बर्बरीक का पांडवों से मिलन हुआ। फिर देखिए क्या हुआ।